हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ATULYA RAS ONLINE CLASSES में। दोस्तों, REET Psychology की जो अपनी टेस्ट सीरीज चल रही है, आज भी हम उसमें बाल विकास से संबंधित कुछ प्रश्नों के विषय में ही बात करने वाले हैं। दोस्तों, जैसा कि आपको ध्यान होगा, परीक्षा की तिथि आ चुकी है। परीक्षा की तिथि है आपकी 25 अप्रैल। तो पूरे जी जान से अपनी तैयारी में जुट जाइएगा। हमारी तरफ से भी कुछ वीडियोस और बढ़ाई जा रही है। और मैं आपको जानकारी दे दूं कि रीट एसएसटी का आपका सिलेबस हो चुका है, इसके अलावा साइकोलॉजी का भी सिलेबस हो चुका है, और अगर आप बात करें हिंदी का भी काफ़ी पाठ्यक्रम हो चुका है। इंग्लिश की जो क्लासेस हैं वो मंडे से आपकी स्टार्ट हो जाएंगी दोस्तों, और बहुत ही जल्दी यानी 10-12 दिनों में अपने इंग्लिश का सिलेबस भी पूरा कर लेंगे। हिंदी के भी अगर व्याकरण के टॉपिक बचे हैं तो वही वो आपको प्लेलिस्ट में और देखने को मिल जाएंगे, वहाँ से आप पूरा सिलेबस कर सकते हैं। लेकिन एसएसटी का और साइकोलॉजी का बड़े अच्छे से पूरा सिलेबस आपको प्लेलिस्ट के अंदर मिल जाएगा, जिनका लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। वहां जाकर के बहुत ही सीमित समय में, बहुत ही कम समय में आप पूरा सिलेबस कर सकते हैं बड़े अच्छे से। सभी पुस्तकों, सभी जो क्लासेस की किताबें हैं, चाहे वो आरबीएससी की है, एनसीईआरटी की है, नोट्स हैं, कुछ भी है, उनका पूरा निचोड़ जो है इन वीडियोस में डाल दिया गया है। तो ये बड़े ही फ़ायदेमंद है और लाभकारी है, इनको ज़रूर देखिएगा। लगभग आप ये मान के चलिएगा 40 दिन में इनके द्वारा आप अपना पूरा सिलेबस बड़े अच्छे से कर सकते हैं। तो आज जिसके विषय में हम बात करने वाले हैं वो हमारा बाल विकास का टॉपिक है। दोस्तों, एक और बात मैं आपको बताना चाहूँ कि अब से आपको कुछ वीडियोज़ की संख्या भी ज़्यादा मिलेगी। बचा कुचा जो भी सिलेबस है वो सारा अपने जल्दी से जल्दी करने का कोशिश करने वाले हैं, और उम्मीद है कि दिसंबर तक अपने सिलेबस के नाम पर कुछ भी छोड़ने वाले नहीं है, सारा कुछ अपने कार्य पूरा कर लेंगे। तो चलिएगा आज के टॉपिक को देखते हैं और आज का हमारा पहला प्रश्न देखते हैं। शैशवावस्था के लिए उत्तम शिक्षण विधि है कौन सी है दोस्तों? मोंटेसरी है, खेल विधि है, किंडरगार्टन है, या फिर ये सारी है। शैशवावस्था के लिए सबसे उत्तम शिक्षण विधि कौन सी है? तो दोस्तों चेक करिएगा आंसर। सही आंसर हमारा वो है नंबर 4। ये सारी ही जो शिक्षण विधियां हैं वो शैशवावस्था के लिए उपयोगी है, सभी का इस्तेमाल किया जा सकता है। संवेगात्मक विकास को प्रभावित करने वाले कारक हैं कौन से हैं? शारीरिक स्वास्थ्य है, मानसिक योग्यता है, थकान है, या फिर ये सारे हैं। दोस्तों ऐसे प्रश्नों का उत्तर आप बड़े अच्छे से जानते हैं। क्या है दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो सकता है? ये सारे ही होंगे, मतलब सही आंसर क्या होगा? नंबर 4 होगा। दोस्तों ये जो प्रश्न है वो भिन्न भिन्न परीक्षाओं के ऐसे प्रश्न हैं जो आपके रीट के लेवल के हैं और यहाँ भी आपसे पूछे जा सकते हैं, तो ये कम से कम आपके रटे हुए होने चाहिए। फिर से दोहरा रहा हूँ। अगले प्रश्न की बात करते हैं। सामाजिक प्रत्याशाओं के अनुरूप व्यवहार की योग्यता का अधिगम सामाजिक विकास कहा जाता है। ये देखिएगा सामाजिक विकास की परिभाषा है, क्या कहा गया है? सामाजिक प्रत्याशाओं के अनुरूप व्यवहार की योग्यता का अधिगम, यानी समाज की जो प्रत्याशाएं हैं, समाज जो उम्मीद करता है उनके अनुरूप व्यवहार की योग्यता को सीखना ही सामाजिक विकास कहलाता है। ये कथन किसका है दोस्तों? हरलोक का है, टीपी नन का है, मैकडूगल का है, या फिर रोस का है? क्या है दोस्तों सही आंसर? बड़ा अच्छा प्रश्न है और बड़ी अच्छी परिभाषा भी है दोस्तों। तो सही आंसर चेक करिएगा, वो है नंबर 1 हमारा, वो है हरलोक का।
अगले प्रश्न को देखिएगा, जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट, ये एक कंसेप्ट है, इस कंसेप्ट को आपको बताना है किसके द्वारा दिया गया है। देखिएगा दोस्तों किस प्रकार के प्रश्न भी आपसे पूछे गए हैं। तो दोस्तों क्या है सही आंसर, ये किसका दिया हुआ कंसेप्ट है? तो दोस्तों सही आंसर चेक करिएगा, वो है हमारा नंबर चार वाइगोत्स्की के द्वारा दिया हुआ है। पियाजे के अधिगम के संज्ञानात्मक सिद्धांत के अनुसार वह प्रक्रिया जिसके द्वारा संज्ञानात्मक संरचना को संशोधित किया जाता है। पियाजे के अधिगम के संज्ञानात्मक सिद्धांत के अनुसार वह प्रक्रिया जिसके द्वारा संज्ञानात्मक संरचना को संशोधित किया जाता है, आपको बताना है क्या है, स्कीमा है, प्रत्यक्षण है, समायोजन है या फिर समावेशन है। दोस्तों क्या है सही आंसर? तो दोस्तों चेक करिएगा, सही आंसर हमारा वो है नंबर एक, वो है स्कीमा। अगले प्रश्न को देखिएगा, किशोरावस्था में संज्ञानात्मक विकास की विशेषता है। किशोरावस्था में क्या विशेषता है? तर्क के साथ समस्याओं के समाधान की योग्यता में वृद्धि होती है, सामाजिक जागरूकता की योग्यता में वृद्धि होती है, कार्यों की गति में वृद्धि होती है या फिर घनिष्ठ मित्रता में वृद्धि होती है। यहाँ हमें देखना है संज्ञानात्मक विकास की विशेषता क्या है। तो दोस्तों चेक करिएगा, सही आंसर हमारा वो है नंबर दो, सामाजिक जागरूकता की योग्यता में वृद्धि। अगले प्रश्न को देखिएगा, किशोरावस्था के आकस्मिक विकास का सिद्धांत कब व किसके द्वारा दिया गया? 1904 में होलिंगवर्थ के द्वारा, 1902 में पावलोव के द्वारा, 1904 में स्टैनले हॉल के द्वारा या 1904 में थॉर्नडाइक ने। देखिएगा किशोरावस्था का आकस्मिक विकास का सिद्धांत यानी विकास अचानक से होता है, एकदम से कोई भी विकास हो जाता है, ये जो कंसेप्ट है, ये जो सिद्धांत है वो किसके द्वारा दिया गया? तो दोस्तों सही आंसर है हमारा वो है नंबर तीन, उन्नीस सौ चार में स्टैनले हॉल के द्वारा दिया गया था। सामाजिक एवं संवेगात्मक विकास साथ साथ चलते हैं। क्या कहा गया कि सामाजिक विकास और संवेगात्मक जो विकास है वो दोनों साथ साथ चलते हैं। ये कथन किसका है? हॉल का है, स्किनर का है, क्रो एंड क्रो का है या फिर स्ट्रेंग का है? किसका है दोस्तों? क्या है हमारा सही आंसर? तो चेक करिएगा दोस्तों, सही आंसर है हमारा वो है नंबर एक, हॉल का। मनोविज्ञान में सामाजिक विकास से क्या अभिप्राय है दोस्तों? समाज में प्रतिष्ठा प्रतिष्ठित स्थान बनाना, दूसरों के साथ अच्छे संबंधों का विकास करना, सामाजिक समूह बनाना या फिर उपयुक्त सभी। मनोविज्ञान में सामाजिक विकास से आप क्या समझते हैं दोस्तों? क्या है सही आंसर? तो चेक करिएगा दोस्तों, वो है नंबर दो, दूसरों के साथ अच्छे संबंध बनाना। क्योंकि सामाजिक विकास होता ही अच्छे संबंधों का निर्माण करना है, प्रतिष्ठित होना कोई ज़रूरी नहीं है दोस्तों। ये गलत है तो फिर ये सारे नहीं हो सकता है दोस्तों। दसवें प्रश्न को देखिएगा, फ्रॉइड के अनुसार निम्न में से कौन सी विकास अवस्था में बच्चे का ध्यान जननांगों की तरफ जाता है? मुख्य, गुदीय, लैंगिक या फिर प्रसुप्ति अवस्था। कौन सी अवस्था है जिसमें जो है बच्चे का ध्यान जननांगों की तरफ जाता है? क्या है सही आंसर दोस्तों? ये भी पूछा हुआ प्रश्न ही है। स-, अ, मैं तो यही कह रहा हूँ कि सारे प्रश्न ही पूछे गए प्रश्न हैं, इसलिए सारे ही इंपॉर्टेंट हैं। तो दोस्तों सही आंसर हमारा वो है नंबर तीन, लैंगिक अवस्था।
अगला प्रश्न देखिएगा, किसे किशोर मनोविज्ञान का पिता कहा जाता है? स्टैनली हॉल को, गैरिसन को, गेसेल को या फिर थॉर्नडाइक को? निम्न में से किसे जो है किशोर मनोविज्ञान का पिता कहते हैं? तो दोस्तों क्या है सही आंसर? तो चेक करिएगा, सही आंसर हमारा वो है नंबर एक, स्टैनली हॉल को कहा जाता है। बारहवां प्रश्न है हमारा, कौन सा सूत्र सही है? इनमें से कौन सा सूत्र सही है दोस्तों? ये चार सूत्र हैं हमारे पास में। दोस्तों क्या है सही आंसर इनमें से आपको बताना है। परिपक्वता गुणा अधिगम है जो विकास होता है, परिपक्वता गुणा अधिगम है विकास होता है, परिपक्वता प्लस विकास अधिगम होता है, विकास प्लस अधिगम बराबर परिपक्वता होती है। क्या है सही आंसर? तो चेक करिएगा, वो है हमारा नंबर दो, परिपक्वता और अधिगम से क्या आता है? विकास आता है, ये सही है। बालक बाल विकास का जीन पियाजे के सिद्धांत का आधार क्या है? मनोविश्लेषण विकास, नैतिक विकास, मनोसामाजिक विकास या फिर संज्ञानात्मक विकास। जीन पियाजे का जो बाल विकास है उसका सिद्धांत का आधार क्या है दोस्तों? क्या है सही आंसर? तो चेक करिएगा, वो हमारा नंबर चार, संज्ञानात्मक विकास की बात करते हैं, यही उनका आधार भी है। कौन से सिद्धांत में बाल्यकाल के अनुभव के विकासात्मक आयाम पर बल दिया जाता है? कौन सा ऐसा सिद्धांत है जिसमें बाल्यकाल के अनुभव के विकासात्मक आयाम पर बल दिया जाता है? व्यवहारवाद, प्रकार्यवाद, मनोविश्लेषणवाद, संरचनावाद। क्या है दोस्तों सही आंसर? चेक करिएगा इनमें से सही आंसर क्या है दोस्तों। तो दोस्तों सही आंसर हमारा वो है नंबर तीन, मनोविश्लेषणवाद। यहाँ जो बल दिया जाता है वो अनुभव के विकासात्मक आयाम पर दिया जाता है। पंद्रहवें प्रश्न की बात करें, जीव में विकास तथा वर्धन का पूरा होना परिपक्वता कहलाता है। ये मैच्योरिटी की परिभाषा है। विकास तथा वृद्धि दोनों का पूरा हो जाने वाला परिपक्वता कहलाता है। क्या है सही आंसर? थॉर्नडाइक है, सोरेटन है, हल है, हल ने कहा था ऐसा, या फिर शेरमैन ने कहा था। ये कहने वाले कौन थे, ऐसा परिभाषा देने वाले कौन थे? थॉर्नडाइक, सार्टेन, हल या फिर शेरमैन। क्या है दोस्तों सही आंसर? तो चेक करिएगा दोस्तों, सही आंसर हमारा वो है नंबर दो, सार्टेन के द्वारा ये कहा गया है। बालकों के सर्वतोन्मुखी विकास हेतु सर्वाधिक उचित स्थान है कौन सा है? खेल का मैदान, समुदाय, प्रकृति जगत या फिर प्रयोगशाला। ये दोस्तों बहुत बार पूछा जाने वाला प्रश्न है, बीएड में भी पूछा जाता है, टेट में भी पूछा जाता है। क्या है सही आंसर? सर्वोन्मुखी यानी सभी ओर से विकास के लिए कौन सबसे उचित स्थान कौन सा है? क्या है दोस्तों, अगर अपने हमें इनमें से एक निकालना हो तो दोस्तों सही आंसर हमारा वो है नंबर एक, खेल के मैदान में सभी प्रकार के विकास होते हैं। एरिक्सन के अनुसार कौन सी अवस्था में बालक अधिक पहल करता है लेकिन बहुत सशक्त भी हो सकता है जो दोष भावनाओं की ओर ले जा सकता है? क्या है दोस्तों इसका आंसर? कौन सी अवस्था है वो? अठारह माह से तीन वर्ष तक है, तीन वर्ष से छः वर्ष तक पहल बनाम दोष अवस्था है, छः से बारह वर्ष है या फिर किशोर अवस्था है। क्या है दोस्तों सही आंसर? एरिक्सन के अनुसार पूछा जा रहा है।
तो दोस्तों सही आंसर हमारा वो है नंबर दो, तीन से छः वर्ष तक के पहल बनाम दोष अवस्था। वंशानुक्रम से संबंधित प्रयोग चूहों पर किसने किए थे? कार्ल पियर्सन ने किए थे, मैकडूगल ने किए थे, मेंडल ने किए थे या फिर पावलोव ने किए थे? वंशानुक्रम से संबंधित प्रयोग जो है वो चूहों पर किसने किए थे? क्या है दोस्तों सही आंसर? तो दोस्तों सही आंसर हमारा वो है नंबर तीन, मेंडल के द्वारा किए गए थे। फ्रॉयड की विकास अवस्थाओं के अनुसार किस अवस्था को प्रारंभिक विद्यालय की आयु कहा जाता है, आपको बताना है। फ्रॉयड की विकास अवस्थाओं के अनुसार किस अवस्था को प्रारंभिक विद्यालय की आयु कहा जाता है? लैंगिक अवस्था, गुदावस्था, अव्यक्तावस्था या फिर शैशवावस्था। प्रारंभिक विद्यालय की आयु किसे कहते हैं दोस्तों? तो सही आंसर हमारा वो है नंबर एक, लैंगिक अवस्था को कहते हैं। अगले प्रश्न को देखिएगा, पियाजे की कौन सी अवस्था का संबंध अमूर्त और तार्किक चिंतन से है? संवेदीगामक अवस्था, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था या मूर्त संक्रियात्मक अवस्था कौन सी है? कौन सी अवस्था का संबंध अमूर्त और तार्किक चिंतन से है? क्या है दोस्तों सही आंसर? तो चेक करिएगा, वो हमारा नंबर तीन, अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था। इक्कीसवां प्रश्न देखिएगा, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार समविष्टीकरण से क्या तात्पर्य है? समविष्टीकरण से क्या अभिप्राय है? पूर्ववर्ती विद्यमान बौद्धिक संरचनाओं तथा वातावरण मांग का मिलान, चिंतन के नए तरीकों का समावेश और पूर्ववर्ती विद्यमान बौद्धिक संरचनाओं में सुधार करते हुए व्यवहार करना, पूर्व ज्ञान तथा नवीन ज्ञान के बीच साम्यावस्था होना, प्रत्यक्षात्मक और संज्ञानात्मक सूचनाओं को सार्थक पैटर्न में व्यवस्थित करना। क्या है सही आंसर? समविष्टीकरण का तात्पर्य क्या है दोस्तों? अगर अच्छे से पढ़ा है तो आंसर चेक कर लीजिएगा, वो है नंबर दो, चिंतन के नए तरीकों का समावेश तथा पूर्ववर्ती विद्यमान बौद्धिक संरचनाओं में सुधार करते हुए व्यवहार करना। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्न में से किसको विद्यालय में समाजीकरण की विशिष्ट अवस्था माना जाता है? शैशवावस्था, बाल्यावस्था, प्रौढ़ावस्था या फिर किशोरावस्था? विद्यालय में समाजीकरण की विशिष्ट अवस्था माना जाता है। तो दोस्तों सही आंसर हमारा वो है नंबर दो, बाल्यावस्था को माना जाता है। निम्न में से के अतिरिक्त यानी एक को छोड़कर के सभी वातावरणीय कारक विकास को आकार देते हैं, कौन सा नहीं है दोस्तों इनमें से जरूरी? पौष्टिकता की गुणवत्ता, संस्कृति, शिक्षा की गुणवत्ता, शारीरिक गठन। कौन सा है दोस्तों सही आंसर? जो सभी वातावरणीय कारक हैं, यहाँ वातावरणीय कारक की बात अपने कर रहे हैं दोस्तों, सही आंसर हमारा नंबर चार, शारीरिक गठन, क्योंकि ये वातावरण पर बहुत ज़्यादा डिपेंड नहीं करता है, ये वंशानुक्रम पर काफ़ी ज़्यादा डिपेंड करता है। अगले प्रश्न को देखिएगा, विकास में वृद्धि से क्या तात्पर्य है? वृद्धि की हम बात करें, विकास जो है उसमें वृद्धि शब्द जो आता है उसका क्या तात्पर्य है? ज्ञान में वृद्धि, संवेग में वृद्धि, वजन में वृद्धि, आकार, सोच, समझ, कौशलों में वृद्धि। क्या है दोस्तों सही आंसर? तो दोस्तों वो हमारा नंबर चार।
अगले प्रश्न को देखिएगा, विकास कैसा परिवर्तन है? गुणात्मक है, रचनात्मक है, गणनात्मक है या फिर नकारात्मक है? विकास किस प्रकार का परिवर्तन है दोस्तों, कौन सी श्रेणी में आएगा? दोस्तों चेक करिएगा, सही आंसर वो हमारा नंबर एक गुणात्मक। हम पहले भी बात कर चुके हैं, वृद्धि जो है वो मात्रात्मक परिवर्तन है और विकास जो है वो गुणात्मक परिवर्तन है। विकास व्यक्ति में नवीन विशेषताएं और योग्यताएं प्रस्फुटित करता है, यह कथन किसका है? हरलोक का है, जेम्स ड्रेवर का है, मैकडूगल का है या फिर मुनरो का है? विकास व्यक्ति में नवीन विशेषताएं और योग्यताओं को प्रस्फुटित करता है, यह कथन किसका है? सही आंसर चेक करिएगा दोस्तों, वो है नंबर एक हरलोक का है। किशोरावस्था एक नया जन्म है, इसमें उच्चतर और श्रेष्ठतर मानव विशेषताओं का जन्म होता है, यह कथन देने वाले कौन हैं? John and Simpson, Gesell, Stanley Hall या फिर गोडफ्रे। क्या है दोस्तों सही आंसर? ये परिभाषा है, बताना है ये कथन किसका है, तो सही आंसर हमारा वो है नंबर तीन स्टैनले हॉल का है। किशोरावस्था आदर्शों की वह अवस्था है, सिद्धांतों के निर्माण की अवस्था है, साथ ही जीवन का सामान्य समायोजन है, यह परिभाषा देने वाले कौन हैं? दोस्तों इस प्रकार की परिभाषा आपके आएंगी, आती हैं, दो से तीन परसेंट परिभाषाओं के आते हैं, इसलिए आपको अच्छे से रटी हुई होनी चाहिए। किशोरावस्था आदर्शों की वह अवस्था है, सिद्धांतों के निर्माण की अवस्था है, साथ ही जीवन का सामान्य समायोजन है, यह परिभाषा दी है दोस्तों। सही आंसर हमारा वो है नंबर दो जीन पियाजे ने। अगला प्रश्न देखिएगा, एक बालक सामाजिक रूप से पूर्णतः विकसित माना जाएगा यदि वह विभिन्न प्रकार के व्यक्तियों के साथ व्यवहार करना जानता है, अपने साथियों के बीच लोकप्रिय नहीं है, अपने परिवार के सदस्यों के साथ संबंध स्वस्थ संबंध नहीं रखता है, वह अपना अधिकांश समय कंप्यूटर के साथ व्यतीत करता है। हमने कहा सामाजिक रूप से पूर्ण विकसित कब माना जाएगा, कब हो चुका है? दोस्तों सही आंसर हमारा वो है नंबर एक, क्योंकि सामाजिक विकास दूसरों के साथ में व्यवहार से संबंधित है। जब विभिन्न प्रकार के व्यक्तियों के साथ वो व्यवहार करना जानता है तो उसका मतलब उसका सामाजिक विकास जो है वो पूरा हो चुका है। विकास कभी न समाप्त होने वाली प्रक्रिया है, यह विचार किससे संबंधित है? अंतः संबंध के विकास से, निरंतरता के सिद्धांत से, एकीकरण के सिद्धांत से या फिर अंतःक्रिया के सिद्धांत से। कथन है विकास कभी न समाप्त होने वाली प्रक्रिया है, आपको बताना है कि किससे संबंधित है, कौन से सिद्धांत से संबंधित है। तो दोस्तों सही आंसर हमारा नंबर दो, ये किसकी बात कर रहा है, ध्यान दीजिए, कभी न समाप्त होने वाला यानी किसकी बात कर रहा है, निरंतरता की तो बात कर रहा है। तो दोस्तों ये थी आज के हमारे प्रश्न। अगर आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कर देना दोस्तों, और दोस्तों के साथ में शेयर भी कर देना, और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस प्रकार के जो वीडियो हैं, रीट के वीडियो आपको बहुत ही जल्दी और बहुत सारे मिलने वाले हैं, ताकि आपकी तैयारी अच्छे से हो सके। तो दोस्तों मिलते हैं कल के टेस्ट में कुछ और नए प्रश्नों के साथ, कुछ और नई जानकारी के साथ। तब तक बने रहिए हमारे साथ। Thank you very much.